नमस्कार मैं हूँ तान्यक सौधन और आप देख रहे हैं A News Today उतरप्रदेश में योगी मंत्री मंडल में विस्तार की खबरों के बीच सुहेल देव भारतिय समाज पार्टी के अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर एक बार फिट से सुर्ख्यों में आ गए है राजभर ने दावा किया है कि वो मंत्री जरूर बनेंगे उन्होंने कहा कि हर चीज का एक मुहरत होता है ये दिन भी चल दी आएगा इस दोरान उन्होंने इंडिया गटबंधन पर भी तीखा हमला किया और कहा कि ये सब आपस में ही एक दूसरे कोग खत्म करने पर तुले हैं जी हां करीब पांच महीने पहले उन्प्रकाश राजभर एंडिये में शामिल हो गय थे तभी से कयास लगाया जा रहा था कि राजभर को योगी सरकार में मंत्री बनाया जा सकता है हाला कि ना तो अब तक योबी में मंत्री मंडल का विस्तार हुआ और ना ही राजभर मंत्री बन पाए शुक्रुवार को जब राजभर से इसे ले कर सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि वो आज नहीं तो कल मंत्री जरूर बनेंगे उम्प्रकाश राजभर ने पत्रकार के सवाल का जवाब देते हुए कहा कि धैर रखिये मनुकामना पूरी होगी हर चीज का महूरत होता है वो भी बहुत जल्द आएगा और मंत्री पत की शपत भी होगी राजभर ने दावा किया है कि आज नहीं तो कल, कल नहीं तो पड़सो मैं मंत्री जरूर बनूँगा कि जब उनसे तारीक को लेकर पूछा गया तो वो इस पर बोलने से बचते नजर आए राजभर ने इस दोरान इंडिया गटबंधन को लेकर भी निशाना सा था और कहा कि यूपी में सपा वाले हाथी को और हाथी वाले कॉंग्रेस को दोड़ा रहे है ये सब लोग कॉंग्रेस को खत्म कर रहे हैं कॉंग्रेस जब खुश सत्ता में थी तो उन्होंने जाती वार जनगरना नहीं कराई थी तब उन्होंने पिछड़ों के हग की हवकालत नहीं की थी और ना ही उनका हग दिया था वही निदेश कुमार के बयान पर डिमपल यादों की प्रतिक्रिया पर उन्होंने कहा कि डिमपल यादों के लिए अच्छा हो सकता है लेकिन पूरे देश की महलाओं में इसको लेकर आक्रोश है मैं निदेश कुमार के बयान की निंदा करता हूँ ऐसे बयानों से समाज में नफरत फैलती है आपको बता दे कि निदेश कुमार के महिलाओं पर अपत्ती जनक वाले बयान का डिंपल यादव ने समर्थन किया था वहीं आपको बता दे कि NDA में शामिल होने के बाद कई बार सुभस्पा प्रमुक के मंत्री बनने को लेकर कयास लग चुके हैं इसे पहले शार्दिय नवरात्री के मौके पर मंत्री मंडल विस्तार के जब बात आई थी तब भी राजभर ने 10 शहरे तक इंतजार करने की बात कही थी और अब दिवावाली से पहले एक बार फिर उनके मंत्री बनने की अटकले लगने लगी सुत्रों की माने तो राजभर के साथ दारा सिंग चौहान भी मंत्री बनाया जा सकता है तमाम और बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए एन्यूस टुडे